मुझज़फरपूर में एक नाबालिक लड़की से एक यूवक ने पुलिस में नौकरी दिलाने के नाम पर पहले उसे घर से बहला कर अपने साथ ले गया और फिर उसके साथ तिन दिनों तक दुसकर्म किया यूवक नाबालिक को दर्भंगा ले जाकर अपने कमरे में बंद रख कर उसके साथ उसकर्म करता रहा साथ ही नाबालिक का यूवक ने आपत्ती जनक वीडियो बना लिया और अब यूवक लड़की को वीडियो वाइरल करने की धमकी भी देने लगा है घटना को लेकर पिडिता एससपी ऑफिस पहुची बताते चले की पूरा मामला गायगार थानत छेदर के एक गाउं का है जहां एक नाबालिक लड़की ने ये आरोप लगाया है कि उसकी मा के नमबर पर पास के गाउं के रहने वाले यूवक ने पुलिस में नौकरी दिलवाने के नाम पर उसे बेनी बात बुलाया फिर वहाँ से बहला फुसला कर उसे दर्भंगा अपने रूम पे ले गया जहां उसके साथ दुसकर्म किया इस दोरान यूवक ने उसकी असलील तस्वीर भी ले ली इसके बाद उसे रूम में बंद कर दिया तीन दिन तक उसे अपने कमरे में रखकर दूस कर्म करता रहा और फिर वीडियो वाइरल करने की धमकी भी दी इस मामले को लेकर पिडिता ने SSP कार्याले पहुँचकर न्याय की गुहार लगा रही है दर्भंगा से मुझा फोड़ जाने वाल एक बैक्ति आयेगा तो हम तो बला भिडाने बादТакने देगा वेनिवाद है आने से पहले ही चल गया लेत हो गया आने में उसके बाद हम बोले कि आप हम घर जाते हैं आने में लेट हो आघाया थो फिराख कभी तो भॉला कि नहीं नहीं चलो दर भंगा चला के आज जो अब बहुं बोले हमें ये लाइ ममी को करती हूं ला baik प्रम और पूलीस बनाएंग पूलिस में उसके बाद मेरे साथ ले गया ढूरांया प्रूम में बंद कर दिया, नो बाल भी दिफर रूम पे ले कर आते हूं शला गया है Uno दिर्यय तारिक को शितकी बाद में साथ फिर जवरदस्ती चाहिक बंद संबंध वानाया उसके बाद इल्टा सिधा बोलके और उसके बाद वो फिर चला गिया और बाद बोला झाल है रची आपरा बाद बोला है यास्य है यास्य है टोड़ बोला बार के बाद आपरा बाद इन जातल बोला है झाल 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 झाल